नमस्कार दोस्तों हमारे हिंदी यूटूब चैनल हाएंड हाएजूकेशन में आपका स्वागत है आईए दोस्तों बात करते हैं आज के इस टॉपिक पर भारत में घूमने के लिए बहुत सी धार्मिक और अतिहासिक जगह हैं कुछ लोग धार्मिक जगहों को देखने के बहुत सौकीन होते हैं ऐसे में आज हम आपको ऐसी ही एक धार्मिक जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं जो भारतिय संस्किर्तिक और हिंदूओं के धार्मिक अस्तल पूरी दुनिया में ही फैले हुए हैं इंडोनेसिया में हिंदू प्रमपडाओं से संबंधित कई ऐसे मंदिर हैं जो की समुद्र के नीचे बना हुआ है आज हम उस मंदिर के बारे में आपको बताने जा रही हूँ जो यह मंदिर इंडोनेसिया के समुद्र के नीचे बना है यह मंदिर काफी साल पुराना है यह मंदिर भगवान सीव को संपिर्थ है और इसमें इस्थित भगवान विष्णू और सीव की मुर्ति लगवग 5,000 साल पुरानी है समुद्र में स्विमिंग करते लोग इस मंदिर को देखने के लिए जरूर आते हैं समुद्र के नीचे इस्थित यह मंदिर देखने में खंधर जैसा लगता है लोग को मानना है कि यह द्वारी का नगरी हो सकती है क्योंकि द्वारी का नगरी समुद्र के तट पर बसी हुई थी और कुछ समय बाद वह नगरी समुद्र में विलीन हो गई थी भगवान विश्नु और सीव के अलावा यहां और भी बहुत सी मुर्तियां हैं जो की पुराने समय में होने वाली पूजा को दरसाती है हिंदु भगवान के अलावा यहां पर बुद्ध भगवान की भी बरी से बरी मुर्तियां है तो दोस्तो इस जगह को देखने के लिए एक वार जरूर जाए और साथ ही वीडियो पसंद आए तो सेरे वम लाइक जरूर करें जै हिन जै भारत